नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Brazil के बारे में। जैसे कि Brazil का पॉपुलेशन क्या है, वहाँ पे किस तरह की गवर्नमेंट काम करती है, वहाँ की जीडीपी क्या है, इन सब के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Brazil जो है ये अमेरिकाज में है और इसका कैपिटल जो है ये बार्स क्या है, ब्रासीलिया, ये जो है कैपिटल है। लार्जेस्ट सिटी की अगर हम लोग बात करें तो वो साओ पोलो है। और 26 स्टेट की बात करें, 26 डिवीज़न में लगभग बटा हुआ है। और पोर्त पोर्तुगीज़ यहाँ पे लैंग्वेज यूज़ किया जाता है। और पॉपुलेशन जो है 22 करोड़ के अप्रॉक्स है। डेंसिटी की अगर हम लोग बात करें तो 25 पर किलोमीटर स्क्वायर के हिसाब से डेंसिटी है। और टोटल एरिया जो है 85 लाख fifteen thousand seven sixty seven kilometre square यहाँ की एरिया है टोटल। Water Percentage जो है वो 0.65% है। रिलीजियस क्रिश्चियनिटी जो है 88.8% क्रिश्चियनिटी है। नो रिलीजियस में 8% और बाकी अदर परसेंटेज है। फॉर्मेशन की बात करें तो इंडिपेंडेंस जो ये लिए थे यूके ऑफ पुर्तगाल्स और Brazil, अलागवी सॉरी क्या है ये अलागविरिस, इन सब कंट्री से इंडिपेंडेंस हुए थे। गवर्नमेंट जो है वो फेडरल प्रेसिडेंटल कॉन्स्टिट्यूशनल रिपब्लिक, इस तरह की गवर्नमेंट यहाँ पे काम करती है। Head of the state head की बात करें तो प्रेसिडेंट जो है वो जैर जी हैं। और लेजिस्लेचर जो है ये नेशनल कांग्रेस, अपर हाउस को वहाँ पे फेडरल सेनेट कहा जाता है और लोअर हाउस को जो है चैम्बर ऑफ डिप्यूटीज़ कहा जाता है। जीडीपी की अगर हम लोग बात करें, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी देश के लिए, तो जीडीपी जो है वहाँ पर 1.491 ट्रिलियन डॉलर ये नॉमिनल में है, 3.328 ट्रिलियन डॉलर जो है ये PPP में है। और कॉलिंग कोड प्लस फाइव फाइव है। और टाइम जोन अगर इंडिया में सेवन ए एम सुबह के हो रहे हैं तो वहाँ पर टेन थर्टी पी एम हो रहे होंगे। तो ये थी कुछ जानकारियाँ। तो उम्मीद करते हैं कि आपको Brazil के बारे में ये सब जानकारी जान के अच्छा लगा होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से बने रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।